प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा 10 विषय विज्ञान प्री बोर्ड असेसमेंट 2022-23 जो आज आपका हुआ था वो हल करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और अपने साथियों को शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज के पेपर का हल। तो आप अपनी स्क्रीन पर खंड ए देख रहे होंगे जो भौतिक विज्ञान फिजिक्स का है, उसमें पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से प्रकाश की कौन सी परिघटना के कारण इंद्रधनुष का निर्माण होता है? तो प्यारे बच्चों, जो इंद्रधनुष बनता है वो क्या होता है? जब सूर्य का जो प्रकाश है वो पानी की बूंद पर पड़ता है, हवा के अंदर जो लटकी हुई होती है, बारिश के समय में बनता है। तो जब हवा से प्रकाश पानी की बूंद में जाता है तो माध्यम चेंज होता है, अपवर्तन होता है, अपवर्तन होगा और उस बूंद के अंदर कुल आंतरिक परावर्तन भी होता है और विक्षेपण भी होता है। तो ऑप्शन नंबर ख इसका बिल्कुल सही होगा। अपवर्तन, विक्षेपण और कुल आंतरिक परावर्तन यहाँ बिल्कुल राइट है, तो ख ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। आगे है, किसी परिपथ में विभवांतर को स्थिर रखते हुए उसका प्रतिरोध आधा कर दिया जाए तो परिपथ की विद्युत धारा होगी। तो प्यारे बच्चों, आई बराबर होता है वी बटे आर. देखो आर नीचे है, आई यहाँ है, तो एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती है। अगर आर घटेगा तो आई बढ़ेगा। तो यहाँ पर जो आर है, प्रतिरोध आधा हो रहा है, तो जो धारा है विद्युत धारा दुगनी हो जाएगी। तो यहाँ पर जो डी ऑप्शन इसका है दो गुना, वो बिल्कुल सही है, डबल वाला। तो यहाँ आप अपना चेक कर लेंगे। आगे है, जैव निम्नीकरणीय और अजैव निम्नीकरणीय कचरे को दो अलग-अलग कूड़ेदान में क्यों फेंकना चाहिए? तो प्यारे बच्चों, मैं यहाँ पर बोल के बता देता हूँ। ऐसा करने से जैव निम्नीकरणीय पदार्थों को हम एक गड्ढे में डाल करके सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित करा सकते हैं, जिससे खाद बन सकती है, और जो अजैव निम्नीकरणीय कचरा है उसको हम पुनः चक्रित कर सकते हैं। एक नंबर का प्रश्न था। आगे है, मानव नेत्र के निम्नलिखित भागों के कार्य लिखें। तो प्यारे बच्चों, कॉर्निया, कॉर्निया जो है वो प्रकाश का अपवर्तन करता है, और कॉर्निया के पीछे क्या होती है? एक परितारिका होती है। कॉर्निया के पीछे क्या होती है? एक परितारिका होती है जो पुतली के साइज को नियंत्रित करती है। तो कॉर्निया का आपने काम सुन लिया होगा। इसके बाद में पुतली, पुतली क्या होती है? पुतली प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। जब आपने देखा होगा, जब आप अंधेरे कमरे में हो तो पुतली का साइज छोटा होता है, और जब बाहर तेज प्रकाश में होते हो तो पुतली का साइज सॉरी उल्टा बोल गया, अंधेरे के अंदर जब आप होगे तो पुतली का साइज बड़ा होगा और जब बाहर प्रकाश में होंगे तो पुतली का साइज छोटा होगा। क्यों होता है? क्योंकि प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। जिस प्रकाश में हमें स्पष्ट दिख सके उतना प्रकाश अंदर जाना चाहिए, तो वो पुतली ही निर्धारित करती है। आगे है, नौ प्रतिरोध वाले तीन प्रतिरोधों को किस प्रकार जोड़ेंगे कि संयोजन का कुल प्रतिरोध निम्नलिखित हो। तो प्यारे बच्चों मैं आपको बता देता हूँ, हम पहले के अंदर हमें तेरह दशमलव पाँच ओम प्राप्त करना है, तो एक प्रतिरोध तो हम ऐसे जोड़ेंगे, एक प्रतिरोध ऐसे और एक इसके आगे ऐसे जोड़ेंगे, ठीक है। तो ये भी नौ ओम का है, ये भी नौ ओम का है और ये भी नौ ओम का है। तो ये तो जुड़े हुए हैं समानांतर क्रम में दो, ये इसके साथ जुड़ा हुआ है किस क्रम में, श्रेणी क्रम में। तो प्यारे बच्चों अगर इसका हम निकालेंगे तो क्या निकलेगा, एक बटा नौ जमा एक बटा नौ बराबर क्या आ गया, दो बटा नौ। तो एक बटा आर बराबर दो बटा नौ आ गया, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, नौ बटे दो यानी चार दशमलव पाँच। या इसको मैं सोल्व किया हुआ आपको दिखा देता हूँ दोनों ही। ये यहाँ आप अपनी स्क्रीन पर देखो, मैंने एक यहाँ जोड़ा है और एक यहाँ जोड़ा है। जब इन दोनों को जोड़ते हैं तो ये निकल जाता है यहाँ वाला एक बटा नौ जमा एक बटा नौ, यानी ये आ गया दो बटा नौ। जब हम इन दोनों का कुल प्रतिरोध निकालेंगे तो इसको पलट देंगे, आर पी माना है मैंने, तो नौ बटा दो यानी साढ़े चार हो गया। ये यहाँ तक साढ़े चार है, ये नौ इसमें जुड़ जाएगा, तो कुल आर क्या हो गया, चार दशमलव पाँच प्लस नौ यानी तेरह दशमलव पाँच ओम। अब दूसरा हमें छः ओम प्राप्त करना है, तो इस तरीके से जोड़ा जाएगा। दो को तो हम श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे और एक को हम इसके समानांतर क्रम में जोड़ देंगे। तो इन दोनों का तो जुड़ गया, नौ और नौ अठारह, सीधा देख लो। और ये दोनों क्या है, मान लो अठारह और नौ ये क्या है, समानांतर क्रम में है, तो कैसे लिखेंगे, एक बटा आर बराबर एक बटा अठारह जमा एक बटा नौ। तो जब इनको लघुत्तम निकाल के हम हल करेंगे तो अठारह लघुत्तम आ जाएगा, तो यहाँ अठारह है, एक का एक रह जाएगा, यहाँ नौ है, दो हो जाएगा, तो ये हो गया तीन बटे अठारह। और इसको जब मैंने हल किया तो आप देख सकते हो एक बटा आर बराबर तीन बटे अठारह यहाँ पर ये, और जब इसको पलटेंगे एक बटा आर बराबर तीन बटे अठारह है, पलटेंगे तो आर बराबर अठारह बटे तीन आ जाएगा, तीन छः के अठारह तो छः ओम आ गया। तो यहाँ पर मैंने दोनों हल किए हुए हैं और बनाकर भी दिखाया हुआ है, आप एक बार फिर से देख लें, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट।
छठे प्रश्न में आपसे पूछा गया है ऊर्जा के आदर्श स्रोत के गुण क्या हैं, और सातवें में आपसे पूछा गया है बड़े बांधों का निर्माण करते समय किन किन मुख्य समस्याओं का विशेष रूप से समाधान किया जाना चाहिए, उनका वर्णन करें। तो इन दोनों प्रश्नों के उत्तर मैं आपको इकट्ठे करवा रहा हूँ। तो जो छठा प्रश्न था उसमें आपसे पूछा गया था ऊर्जा के आदर्श स्रोत में क्या गुण होते हैं। तो एक आदर्श स्रोत के निम्नलिखित गुण होने चाहिए। उस ऊर्जा स्रोत से ऊर्जा प्राप्त करने में आसानी हो, उस ऊर्जा स्रोत से ऊर्जा प्राप्त करना सस्ता हो, स्रोत से ऊर्जा का भंडारण और परिवहन आसानी से किया जा सके, उसका उच्च ऊष्मीय मान तथा उपयोग ज्वलन ताप होना चाहिए, उस ऊर्जा स्रोत से ऊर्जा प्राप्त करने की दक्षता उच्च होनी चाहिए, इससे पर्यावरण को क्षति नहीं होनी चाहिए, दहन के बाद प्रति एकांक द्रव्यमान से अधिक ऊष्मा मुक्त हो। ये सारी बातें जो हैं एक आदर्श स्रोत के गुण में होनी चाहिए। आगे है प्रश्न नंबर जो सात है उसमें आपसे क्या पूछा है, बाँध के निर्माण में कौन-कौन सी समस्याएँ उत्पन्न होती हैं वो हम देखेंगे। प्रश्न नंबर जो सात है, बांधों के निर्माण में कौन-कौन सी समस्याएँ उत्पन्न होती हैं, तो ये आपकी बुक में दिया हुआ है, वहीं से मैंने लिया है। सामाजिक समस्या, आर्थिक समस्या और पर्यावरणीय समस्या। तो सामाजिक समस्या में देखो, क्योंकि इससे बड़ी संख्या में किसान और आदिवासी विस्थापित होते हैं, इन्हें मुआवजा भी नहीं मिलता। बाँध बनाएँगे तो वहाँ पर क्या होंगे, जो लोग रह रहे हैं उनको वहाँ से विस्थापित होना पड़ेगा। आगे आर्थिक समस्या, क्योंकि इससे जनता का बहुत अधिक धन लगता है, अनुपात में लाभ अपेक्षित नहीं है। इसके बाद में पर्यावरणीय समस्या, क्योंकि इस, उससे बड़े स्तर पर वनों का विनाश होता है तथा जैव विविधता को क्षति होती है। तो ये तीन तरह की समस्याएँ जो होती हैं बांधों के निर्माण करते समय आती हैं। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर आठ की तरफ। आगे है प्रश्न नंबर आठ में क्या है, नामांकित चित्र की सहायता से विद्युत मोटर की कार्यविधि समझाइए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है प्यारे बच्चों, आप सभी को ये तो याद होगा। विद्युत मोटर का चित्र बनाना है और उसकी कार्यविधि को आपको खुद समझना है, ठीक है। तो इसे आप खुद करेंगे। आगे प्रश्न नंबर नौ जो है, एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी बीस सेंटीमीटर है। एक चार सेंटीमीटर ऊँची वस्तु को दर्पण से कितनी दूरी पर रखा जाए कि वह दर्पण से तीस सेंटीमीटर की दूरी पर प्रतिबिंब बनाए। आगे है किरण आरेख की सहायता से कांच की स्लेब द्वारा प्रकाश के अपवर्तन की व्याख्या कीजिए, अपवर्तन के नियमों का भी उल्लेख कीजिए। तो ये नौवां जो प्रश्न है इसके दोनों भाग में आपको करवा देता हूँ। तो यहाँ आप देखिए नौवें प्रश्न के अंदर ये जो है वो एक अवतल दर्पण है, इसके सामने यहाँ पर जो वस्तु रखी गई है वो यहाँ रखी गई है और हमें दूरी निकालनी है इसकी, ठीक है। फोकस दूरी इसकी दी हुई है बीस सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हमने फोकस दूरी लिख लिया। अवतल दर्पण है तो इसकी फोकस दूरी माइनस में आएगी, तो माइनस बीस सेंटीमीटर you हमें निकालना है और वी प्रतिबिंब की दूरी हमें दी हुई है, कितनी दी हुई है, तीस सेंटीमीटर, तो वो भी इस तरफ इस तरफ बनेगा, प्रतिबिंब भी इस तरफ ही बनेगा, तो वो भी माइनस में आएगी। एच हमें दिया हुआ है चार सेंटीमीटर, यानी इसकी ऊंचाई जो है वो चार सेंटीमीटर दी है, प्रतिबिंब की ऊंचाई निकालनी है हमें, ठीक है। तो हमारे पास दर्पण सूत्र होता है एक बटा एफ बराबर एक बटा वी प्लस यू. तो हम क्या करेंगे, यू का फॉर्मूला निकाल लेंगे यहाँ पर। तो एक बटा यू बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा वी इधर चला जाएगा, तो एक बटा एफ माइनस एक बटा वी ये वाला हो गया। इसमें मान भरेंगे तो क्या हो गया, एक बटा एफ तो क्या हो जाएगा एक बटा माइनस बीस और माइनस में एक बटा वी, एक बटा वी, तो ये माइनस में है तीस भी और यहाँ भी माइनस था, तो माइनस माइनस मैंने यहाँ पर प्लस कर दिया है। अब जब हम यहाँ पर लघुत्तम लेके इनको हल करते हैं तो एक बटा यू बराबर इन दोनों का लघुत्तम साठ आ गया, तो यहाँ पर बीस तीस साठ, ऊपर माइनस का तीन हो गया, यहाँ पर तीस दूनी साठ तो प्लस है यहाँ पर, तो यहाँ पर ये दो हो गया, तो यहाँ पर एक बटा यू बराबर एक बटा साठ है माइनस का, तो यू बराबर क्या हो गया माइनस साठ सेंटीमीटर हमने यहाँ से निकाल लिया। अब क्या होता है फॉर्मूला, माइनस we बटा यू बराबर एच डैश अपॉन एच होता है, यानी प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा में प्रतिबिंब की ऊंचाई होता है। तो हम यहाँ पर मान भरेंगे तो माइनस तीस बटे माइनस साठ बराबर एच डैश अपॉन ये चार है, तो ये माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, ये कट जाएगा तीस एकम तीस, तीस दूनी साठ। तो ये हमने यहाँ पर हल किया हुआ, देखो एक बटा दो बराबर एच डैश, तो इस तरीके से हमने किया तो ये कितना आ गया, ये दो एच इसकी आर पार गुणा कर लेंगे, इसकी इसके साथ, इसके इसके साथ, तो दो एच डैश बराबर चार आ गया। एच डैश क्या है, प्रतिबिंब की ऊंचाई, तो दो इधर चला जाएगा, तो चार बटे दो तो कट गया, कितना आ गया दो, तो प्रतिबिंब का साइज आ गया दो सेंटीमीटर। और कैसा प्रतिबिंब बनेगा यहाँ पर, उल्टा बनेगा। आगे है आपको इस तरीके से जो अपवर्तन था वो कांच की स्लेब से दिखाना था और इसके नियम भी आपको लिखने थे अपवर्तन के। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ देखो, आपतित किरण अपवर्तित किरण था दोनों माध्यमों को पृथक करने वाले पृष्ठों के आपतन बिंदु पर अभिलंब सभी एक ही तल में होते हैं। दूसरा sine I upon sine R एक स्थिरांक होता है जिसे स्नेल का नियम कहते हैं, यानी अपवर्तन कोण की ज्या और आपतन कोण की ज्या का जो अनुपात है वो हमेशा एक स्थिरांक होता है। आगे चलते हैं, नौवां जो प्रश्न है उसका अथवा जो है उसी को भी हम हल करेंगे।
नौमे का अथवा जो है उसका पहला भाग है, वाहनों के जो साइड का जो मिरर है उसमें उत्तल दर्पण को प्राथमिकता क्यों दी जाती है? तो उसका कारण मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। देखो, उत्तल दर्पणों का उपयोग सामान्यतः वाहनों के पश्च दृश्य दर्पणों के रूप में करते हैं। इनमें ड्राइवर अपने पीछे के वाहनों को देख सकते हैं, जिससे कि वे सुरक्षित रूप से वाहन चला सकें। उत्तल दर्पणों को इसलिए प्राथमिकता दी जाती है क्योंकि वे सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं, लेकिन वह छोटा होता है। इनका दृष्टि क्षेत्र बहुत अधिक होता है, यानी पीछे के सड़क का पूरा दृश्य उनको दिख जाता है, क्योंकि ये बाहर की ओर वक्रित होते हैं। समतल दर्पण की तुलना में उत्तल दर्पण ड्राइवर को अपने पीछे के बहुत बड़े भाग को देखने में समर्थ बनाते हैं, इसलिए ये बेहतर हैं। ठीक है, तो ये इसका आंसर होगा ए पार्ट का। नौमे का जो अथवा है उसका ए पार्ट। इसके बाद में बी पार्ट जो है उसको हम देखते हैं। बी पार्ट में आपसे पूछा गया है, एक वस्तु को टू एफ पर रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? तो आप इस चित्र में देख रहे हो कहाँ पर बन रहा है। टू एफ पर रखा हो तो टू एफ टू पर बनता है। कैसा बनता है? वस्तु के साइज के बराबर बनता है और वास्तविक बनता है। तो यही बातें आपको इसकी प्रकृति ही बतानी थी। आगे चलते हैं खंड ब की तरफ, जिसमें आपसे केमिस्ट्री के रसायन विज्ञान के प्रश्न पूछे गए हैं, उसको हम हल करने की कोशिश।